नमस्कार मित्रों, व्यवहार न्यायालय दुमका, हजारीबाग, बोकारो, पाकुड़, इन सभी जिलों में व्यवहार न्यायालय में रिक्त पदों पर सीधी नियुक्ति हेतु योग्य उम्मीदवारों से विहित पद पत्र में स्व हस्तलिखित आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। मतलब ये तो दुमका जिला का हम आपको बता रहे हैं, लेकिन यही चीज़ आपका हजारीबाग जिला में भी निकला है, बोकारो में भी निकला है और पाकुड़ जिला में भी निकला है और दुमका में भी निकला है। तो आप जो जिला में हैं उस जिला के लिए आप यदि योग्य उम्मीदवार हैं तो आप ज़रूर आवेदन करें वहाँ। और ये नियुक्ति है सो अस्थाई है, आपका परमानेंट नौकरी लगेगा यदि आपका हो जाता है तो। इसमें आप लोग देख सकते हैं प्यून का छः सीट है, माली का एक सीट है, चालक का दो सीट है, फिर प्यून आदेशपाल ग्राम न्यायालय के लिए दो सीट है, रात्रि प्रहरी एक सीट है, स्लीपर एक सीट है, चालक एक सीट है। शैक्षणिक योग्यता इसमें और शैक्षणिक योग्यता एवं वेतनमान क्या रहेगा तो यहाँ साफ लिखा है प्यून के लिए आपको मैट्रिक पास या समकक्ष होना चाहिए, मतलब मैट्रिक पास। और यहाँ पे लेवल आप देख सकते हैं अट्ठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक है लेवल वन का, मतलब ये अस्थायी पद है, अस्थायी बहाली इसमें होगी, इसलिए इसमें वेतनमान दिया हुआ है। और भर्ती का तरीका क्या होगा तो इंटरव्यू होगा और स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। फिर माली के लिए भी दसवीं पास है और इसका भी सेम वही है वेतनमान जो प्यून का है। फिर चालक का थोड़ा सा आपका बढ़ गया उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ आई लेवल टू में चलेगा। इसके लिए भी आपको दसवीं पास होना अनिवार्य है, साथ ही ड्राइविंग लाइसेंस और स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। फिर है प्यून आदेशपाल ग्राम न्यायालय के लिए मैट्रिक पास चाहिए, इसका भी वही सेम है। रात्रि प्रहरी के लिए भी मैट्रिक पास, प्रहरी के लिए, स्लीपर के लिए भी और चालक के लिए। तो ये ज़्यादातर जो ये मांगा गया है क्वालिफिकेशन, इसमें आपको मैट्रिक पास या इसके समकक्ष मांगा गया है। तो जो भी उम्मीदवार है, जो इच्छुक है, अस्थायी नियुक्ति है, आप लोग यदि बेरोजगार हैं तो ज़रूर ट्राई करें और इसको भरें। इसमें करना क्या है कि उम्मीदवार भारत का नागरिक हो, मानसिक शारीरिक रूप से स्वस्थ हो, नैतिक चरित्र अच्छा हो और किसी आपराधिक आचरण वाले किसी मामले में वांछित या सजा याप्त ना हो, मतलब किसी तरह का उस पर मामला ना, कोर्ट कचहरी का मामला ना हो और उसका एक ही शादी हो, दो को शादी नहीं होना चाहिए। प्लस यहाँ पर जो भी आरक्षण का नियम है वो झारखंड सरकार का जो आरक्षण का नियम है उसी के आधार पर काम करेगा। इसमें 18 वर्ष से 37 वर्ष के आयु तक के मतलब भर सकते हैं कैंडिडेट, और उनकी जो आयु की गणना होगी एक आठ दो हज़ार बाईस से से होगी।
और अधिकतम सीमा कितना है तो 40 वर्ष। फिर है आपको इसको भेजना कैसे है तो स्व अभिप्रमाणित प्रति एवं आरक्षण, आरक्षित वर्ग के आवेदक आरक्षण से संबंधित प्रमाण पत्र की स्व अभिप्रमाणित प्रति आवेदन के साथ अवश्य संलग्न करेंगे। मतलब जितना भी शैक्षणिक प्रमाण पत्र है आपका, साथ ही यदि आपका कुछ विशेष और है तो वो उसको क्या करना है, अपने से साइन करके मतलब स्व अभिप्रमाणित करके लिफाफा में भर के भेजना है। भेजने का तारीख क्या है तो पच्चीस दो दो हज़ार तेईस इसका लास्ट डेट है। कब तक? तो ये जमा होगा पच्चीस दो दो हज़ार तेईस को साढ़े दस बजे से पाँच बजे तक। और इसको आप निबंधित डाक से, निबंधित डाक से या फिर हाथों हाथ जाके भी जमा कर सकते हैं। तो यहाँ साफ लिख दिया है कि जो आपका होगा ये कहाँ है तो प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश दुमका को संबोधित करते हुए, मतलब ये एड्रेस है, इस एड्रेस पे आपको भेजना है, प्रधान जिला सत्र एवं न्यायाधीश और दुमका। और यदि आप हजारीबाग के हैं तो आपको लिखना होगा प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश हजारीबाग। बोकारो में है तो लिखना होगा प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश बोकारो। और पाकुड़ के हैं तो प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश पाकुड़ लिखना होगा। को संबंधित करते हुए निबंधित डाक से या हाथों हाथ भी आप उसको जाके जमा करवा सकते हैं। यहाँ पर आपको क्या-क्या देना है तो साफ लिखा हुआ है कि तीन पासपोर्ट साइज फोटो देना है और दूसरा एक प्रवेश पत्र का सटा रहना चाहिए और तीसरा जो है वो अतिरिक्त होगा स्वहस्त लिखित लिफाफा को देना चाहिए जो 25 सेंटीमीटर से 11 सेंटीमीटर का हो और प्रवेश पत्र निर्गत करने हेतु चाहिए और उसमें 40 रुपया का डाक टिकट सटा हुआ होना चाहिए। मतलब वो आपको जो एडमिट कार्ड भेजेगा रजिस्ट्री से तो वो रजिस्ट्री का 40 रुपया वो ऑफिस से लेगा, उसको आपको लिफाफा में साट करके आवेदन के साथ देना है। साथ ही यहाँ और भी कुछ कुछ बात है जिसको आप लोग देख लीजिएगा। और ये डाउनलोड इसका जो फॉर्म होगा वो कहाँ से होगा तो आपको हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, उस लिंक से इस फॉर्म को। और देखिए ये एड्रेस यहाँ साफ लिखा हुआ है, सेवा में प्रभारी न्यायाधीश व्यवहार न्यायालय दुमका। यदि आप दुमका जिला में भर रहे हैं तो दुमका लिखाएगा, आइए अब बोकारो से भरे तो बोकारो, हजारीबाग से भरे तो हजारीबाग। तो ये हजारीबाग, बोकारो, दुमका और पाकुड़ ये सब जिला में निकला हुआ है, अस्थायी नियुक्ति है। अगर आप बेरोजगार हैं तो ज़रूर इसको ट्राई कीजिए। और आवेदन कैसे भेजना तो यहाँ देखिए साफ लिखा, आवेदन भेजने का पता निबंधित डाक, स्पीड पोस्ट या फिर हाथों हाथ। मतलब निबंधित डाक से भेजिए, मतलब रजिस्ट्री कीजिए, स्पीड पोस्ट कीजिए या फिर हाथों हाथ जाके जमा कीजिए, किसी भी तरह से आपका वो स्वीकार कर लेगा। लेकिन इसका पच्चीस दो दो हज़ार तेईस तक ही भरना इसका लास्ट डेट है। और देखिए ये है इसका फॉर्म, ये फॉर्म है, ये फॉर्म को आपको भरना है। यहाँ साफ लिखा है स्वहस्त लिखित आवेदन पत्र, मतलब इस फॉर्मेट को निकाल लेना और यहाँ जो लिखना है वो आपको हाथ से ही लिखना है, मतलब कलम से लिख दीजिएगा इस पर। यहाँ फोटो चिपका देना है और यहाँ जो भी डिटेल मांग रहा है सब अपना दे दीजिएगा बढ़िया से। मैट्रिक, इंटर, स्नातक या अन्य कोई योग्यता हो सारा दे देना है। और सारा चीज़ यहाँ डिटेल आपसे मांगा है, सारा डिटेल आपको बढ़िया से पढ़ के फिल करना है। फिर यहाँ घोषणा है, घोषणा के करने के बाद आपको यहाँ साइन कर देना है, यहाँ दिनांक डाल देना है और स्थान डाल देना है। ये आपका हुआ फॉर्म। और ये रहा आपका एडमिट कार्ड का फॉर्म। ये एडमिट कार्ड है जिसको आपको क्या करना है, इसको बढ़िया से भर के फोटोआ चिपका के और उसको भी लिफाफा में डाल के, और वो लिफाफा में जिसमें डालना है उसमें क्या है, चालीस रुपया का आपका टिकट सटा रहना चाहिए, चालीस रुपया का, काहे कि उसी को भेजेगा आपको एडमिट कार्ड, क्या करेगा उसी में डाल के आपको भेजेगा, तभी तो आप फिर जाइएगा इंटरव्यू देने। तो ये है आपका प्रवेश पत्र, तो इस तरह का प्रवेश पत्र है। और ये सारे फॉर्मेट आपको कहाँ मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा लिंक, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। अब जैसे दुमका जिला का है तो दुमका जिला का हम दे देंगे, वहाँ ऊपर में लिख देंगे डिस्क्रिप्शन में कि ये दुमका जिला का है, इस लिंक को क्लिक करके डाउनलोड कर ले। उसके बाद हम हजारीबाग का कर देते तो उसमें लिखा रहेगा कि हजारीबाग जिला के लिए डाउनलोड कर ले, तो उसके नीचे लिंक दिया रहेगा, उससे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो सभी जिला का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप आसानी से डाउनलोड कर लीजिए। और मेरी शुभकामनाएं आपके साथ, इसको अप्लाई कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। ज़रूरतमंदों को ज़रूर यह वीडियो शेयर करें ताकि और भी लाभान्वित हो सके। जय हिंद, जय भारत।